अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक नंबर वन शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है scheming supportive literacy classroom for young children. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम क्लासरूम को किस तरीके से डिज़ाइन करें कि बच्चों की जो लिटरेसी डेवलपमेंट है वो क्लासरूम का पूरा डिज़ाइन, उसका पूरा इन्वायरमेंट, उसका पूरा मटेरियल उस लिटरेसी को सपोर्ट कर सके जो उनकी डेवलप होने जा रही है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि एज अ टीचर क्या क्लासरूम का जो लेआउट है उसकी डिज़ाइनिंग में क्या मेरा कोई अमल दखल हो सकता है? As a teacher of course आपका हो सकता है। ऑफ कोर्स आपको ये समझना है कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया जाता है ताकि आप बच्चों के नीड के मुताबिक और जो आपके पास मटेरियल आ रहा है और जिस किस्म का आपके पास स्केड्यूल है उसके मुताबिक अपने कमरे को अरेंज कर सकें और रीअरेंज कर सकें। तो पहले हम सबसे डिस्कस करने जा रहे हैं कि डेवलपिंग ए लिटरेसी बिहेवियर होता क्या है। लिटरेसी बिहेवियर हम बच्चों में डेवलप करना चाहते हैं, बिलखसूस जब वो बहुत ही छोटे होते हैं, तीन साल के, चार साल के, पाँच साल के। अभी उन्होंने रीडिंग करना स्टार्ट नहीं की होती, अभी उनकी राइटिंग स्किल्स स्टार्ट नहीं हुई होती, अभी उनकी लिसनिंग स्किल पॉलिश हो रही होती हैं आपकी एज अ टीचर इंस्ट्रक्शन सुन सुन के। तो हम एक उनके अंदर बिहेवियर बनाते हैं जिससे लगे कि वो लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं। अब ये बिहेवियर चाहे आर्टिफिशियली क्यों ना हो, पर ये बिहेवियर फाउंडेशन है आगे आने वाले लिटरेसी स्किल्स की। सो प्री स्कूल में जब रीडिंग और राइटिंग को हम देखते हैं तो वो बड़ा अनकन्वेंशनल किस्म का तरीका है। वो वैसा नहीं है जो आपका मेन स्ट्रीम स्कूलिंग के अंदर होता है कि बच्चे वाक़ियतन लिख रहे होते हैं या बच्चे वाकई किसी बुक से रीड आउट कर रहे होते हैं। इन अनकन्वेंशनल तरीक़ों में से एक तरीका यह है कि हम बच्चे जब स्क्रिबलिंग भी कर रहे होते हैं, ड्राइंग भी कर रहे होते हैं, लाइंस रैंडमली बना रहे होते हैं, तो ये उनकी राइटिंग की फाउंडेशन होती है और फिर हम उन्हें राइटर ही कह रहे होते हैं ताकि वो अब मोटिवेटेड हों कि वी आर राइटर्स. और जिस वक्त वो किताब चाहे उल्टी खोलें या सीधी खोलें, दाएं खोलें या बाएं खोलें और वो प्रिटेंड करते हैं कि हम किताब पढ़ रहे हैं, तो हम उन्हें रीडर्स ही कहते हैं। आज वो प्रिटेंड कर रहे हैं, कल वो एक्चुअली इसको स्टार्ट कर देंगे। तो ये एक बहुत अच्छी फाउंडेशन है। जब ये बिहेवियर बच्चों में आ जाता है तो फिर डेफिनेटली वो अगली स्किल्स के लिए रेडी हो जाते हैं। अब लिटरेसी रिच फिजिकल एनवायरनमेंट के अंदर क्या चीज़ों का होना ज़रूरी है? लिटरेसी रिच क्लासरूम एनवायरनमेंट एक ऐसा एनवायरनमेंट होता है जिसके इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है जहाँ पे प्ले सेटिंग्स मौजूद हों, या प्ले सेटिंग का डेफिनेटली होना ज़रूरी है, उसके डिज़ाइन का ये कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट है। अब प्ले सेटिंग कैसी होनी चाहिए जो बच्चों की लिटरेसी डेवलपमेंट को डेफिनेटली प्रमोट करे और उसके अंदर जितने भी मटेरियल बच्चों के पास पड़े हुए हैं वो मटेरियल्स के थ्रू ऐसी बिहेवियर शो करें जो कि हम reading, writing, speaking, listening skill में देखते हैं। यानी रीडिंग में वो चीज़ों को पढ़ें, इंस्ट्रक्शंस को देखें, उनको फॉलो करें, एक दूसरे से बातचीत करने के लिए अपने एरियाज़ को देखें और लिसनिंग स्किल्स के लिए कोई स्पेसिफिक एरियाज़, टॉयज़ या गैजेट्स के होने ज़रूरी हैं और राइटिंग स्किल के लिए उनके पास ढेर सारे पेपर, क्रेयॉन्स और पेंसिल्स का होना ज़रूरी है। जैसे कि आपके यहाँ पे चंद एग्जाम्पल दी हुई हैं।
स्टोरी प्रॉप्स का होना ज़रूरी है और हमारे पास वैरायटी ऑफ बच्चों की किताबों का होना ज़रूरी है, चाहे वो कलरिंग बुक्स हों, चाहे वो वैरायटी ऑफ पेपर्स हों, चाहे वो वैरायटी ऑफ टॉपिक से रिलेटेड हों, चाहे साइंस की हों, मैथ की हों, गेम्स के बारे में हों, फेरी टेल्स हों, फैबल्स हों या फिक्शन कहानियाँ हों, बच्चों की वैरायटी ऑफ कहानियों का मौजूद होना ज़रूरी है। और हाई क्वालिटी टेक्नोलॉजी प्रोग्राम अगर उस क्लासरूम में मौजूद हो तो क्या ही बात है। लिटरेसी सपोर्टिंग क्लासरूम के अंदर आ, क्या चीज़ें हमें आम तौर पर नज़र आती हैं? हम मुख्तलिफ़ अल्फाज जो होते हैं जो बच्चों को हम सिखाना चाहते हैं, चाहे वो उर्दू के हैं, चाहे वो अंग्रेज़ी के हैं, चाहे वो पंजाबी के हैं, या जो भी आप ज़बान, आपकी इलाकाई ज़बान है, मुख्तलिफ़ ज़बानों के अल्फाज को हम मुख्तलिफ़ कार्ड्स में लिख के क्लास के अंदर अरेंज कर देते हैं और बच्चे जो हैं उनको पढ़ सकते हैं। बहुत ही सिंपल किस्म के वर्ड्स लाइक गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। उसके अलावा हम इमेजेस क्लासरूम में रख सकते हैं प्रिंट निकलवा के। उसके अलावा बुक्स जो हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस में हों तो बच्चों की मल्टीपल लैंग्वेज को सपोर्ट करती हैं। वो लैंग्वेज जो करिकुलम की लैंग्वेज है, अगर वो अंग्रेज़ी है या उर्दू है, डेफिनेटली आप उससे मुतल्लिक रीडिंग और राइटिंग मटेरियल तो क्लास में मौजूद होता ही है, लेकिन वो ज़बान जो बच्चे की माँ बोली ज़बान है या उस जगह की इलाकाई ज़बान है, उस ज़बानों की किताबें, उस ज़बानों की नज़में या उस ज़बानों से मुतल्लिक भी जब चीज़ें मौजूद होती हैं तो बुनियादी तौर पर बच्चों को हेल्प आउट करती हैं कि ना सिर्फ वो इस नई ज़बान के अंदर अपनी स्किल्स डेवलप करें बल्कि अपनी ज़बान के अंदर भी अपनी स्किल्स को पॉलिश करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्लासरूम का जो टोटल इन्वायरमेंट है वो चाइल्ड फ्रेंडली होना चाहिए। अब चाइल्ड फ्रेंडली का यहाँ पे मतलब ये है कि बच्चे के एक्सेस में हो और बच्चा उस इन्वायरमेंट से मैक्सिमम बेनिफिट हासिल कर सके। अब जितने भी आपके वैरायटी ऑफ रिसोर्सेज हैं जो आपने क्लास के अंदर रखे हुए हैं, स्टूडेंट के इंटरेस्ट को देखते हुए, उनके टैलेंट्स को देखते हुए, उन्हें इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करना है कि तमाम बच्चे उस मटेरियल को ना सिर्फ एक्सेस कर सकें फिज़िकली बल्कि विजुअली भी उन्हें देख सकें कि वो कहाँ पे मौजूद हैं, ताकि वो वहाँ जाएँ और उसको उठा के ले आएँ। अभी क्यों इंपॉर्टेंट है, आप खुद ही देख लीजिए कि आपका एज एडल्ट कितना कद है और बच्चों का कितना कद है। अगर आप अपने हिसाब से चीज़ को ऊपर के शेल्फ में रख देंगे बच्चों को तो वो चीज़ नज़र ही नहीं आएगी और उनके एक्सेस से वो चीज़ बाहर हो जाएगी, ना सिर्फ फिजिकल बल्कि विजुअल भी। इतना कमरे के अंदर गुंजाइश मौजूद होनी चाहिए कि जितने आपके बच्चे हैं वो आराम से उस कमरे के अंदर आ जाएं। कमरे के अंदर सफिशेंट लाइट का होना ज़रूरी है, कमरे को साफ़ सुथरा होना ज़रूरी है, कमरे के अंदर अट्रैक्टिव जो आपकी लिटरेसी रिसोर्सेज होती हैं आपकी लाइब्रेरी के आसपास, आपकी लिटरेसी मटेरियल के आसपास, वो वहाँ बच्चों का बैठना और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना देती हैं और बच्चों का दिल चाहता है हम वहाँ जाएँ। लाइक अगर वहाँ रग्स होंगे, अगर वहाँ रॉकिंग चेयर्स होंगी, वहाँ अच्छे से खूबसूरत से कर्टन्स लगे होंगे, आपके अगर वहाँ खिड़की नहीं है तो आप एक आर्टिफिशियल विंडो बना सकते हैं, वहाँ स्टफ्ड एनिमल्स रख सकते हैं। ये तमाम चीज़ें बच्चों को अट्रैक्ट करती हैं उन जगहों पे जहाँ पे ये लिटरेसी की चीज़ें रखी हों और ये चीज़ें रखी हों कि वो वहाँ जाके बैठें और बैठ के प्रिटेंड करें कि वो पढ़ रहे हैं या लिख रहे हैं या सुन रहे हैं या बातें कर रहे हैं। आ, इसके अलावा हमारे पास लिटरेसी सेंटर के अंदर बहुत सी किताबें होती हैं।
जिसके वो हम इस तरीके से अरेंज कर सकते हैं कि ऑथर्स के हिसाब से अरेंज कर सकते हैं और उसमें हम बकेट्स बना सकते हैं, उस पर लिख सकते हैं कि ये सारी की सारी बुक्स जो हैं ये एनिमल्स की हैं और उसमें एनिमल्स की तस्वीरें बनाई जा सकती हैं। अगर हम वर्ड्स भी लिखते हैं तो दैट इज़ एब्सोल्युटली फ़ाइन। और हम बुलेटिन बोर्ड वगैरह ये तमाम चीज़ें क्लास के अंदर लेकर आते हैं। फर्नीचर को कैसे अरेंज किया जाए? आ, बच्चों की टेबल्स जो होती हैं वो हम हम अमूमन नज़दीक नज़दीक रखते हैं ताकि चार पांच बच्चे एक टेबल पे क्लोजली बैठें। मकसद ये होता है कि बच्चे जब पढ़ रहे होते हैं तो वो इंडिविजुअल रीडिंग तो अलग से करते हैं, लेकिन उनकी एक कलेक्टिव एक्टिविटी जो है वो रीडिंग में, राइटिंग में, ड्राइंग में, स्क्रिबलिंग में होना ज़रूरी होती है। तो वो सोशली इंगेज होते हैं, एक दूसरे का काम देखते हैं, एक दूसरे पे कमेंट करते हैं, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। डेफिनेटली ये लिटरेसी डेवलपमेंट, लैंग्वेज और स्पीच का हिस्सा है। अब बच्चों को जब हम इंस्ट्रक्शन दे रहे होते हैं तो क्लासरूम का फर्नीचर इस किस्म का ज़रूर अरेंज होना चाहिए कि वो ग्रुप इंस्ट्रक्शन या face to face small group या लार्ज ग्रुप इंस्ट्रक्शन के लिए फीजिबल हो। कहीं कारपेट भी हो, कहीं टेबल्स भी हो और उसके अरेंजमेंट करना आसान हो जाए। आ, स्पेस की यूटिलाइजेशन कैसे मुमकिन है कि जो आपके कमरे में स्पेस मौजूद है, स्पेस के अंदर हमें ये ज़रूर देखना चाहिए एज अ टीचर कि आपने बच्चों के साथ मल्टीपल मीटिंग करनी है मुख्तलिफ़ टाइम्स पे। कई मीटिंग्स आप करते हैं आप पूरे ग्रुप के साथ, कई स्मॉल ग्रुप के साथ, तो वो कैसे होंगी? अब वहाँ पे वाइट बोर्ड का होना ज़रूरी है। अगर वहाँ पॉकेट चार्ट हों, ईजल्स हों और एक्सपीरियंस चार्ट पेपर हों तो बच्चों के साथ डिस्कशन करने में या उनको आपके साथ डिस्कशन करने में आसानी होती है। अब मीटिंग स्पेस के अंदर आप देखें, आप मुख्तलिफ़ किस्म के बड़े ही इंटरेस्टिंग लिटरेसी टूल रख सकते हैं जो आपको सुन के हैरानगी होगी कि ये लिटरेसी टूल है, जैसे कि कैलेंडर्स, जैसे कि वेदर चार्ट, जैसे कि आपके क्लासरूम रूल्स वगैरह और आपके डिफरेंट किस्म के जो साइन बोर्ड्स लगे हुए हैं क्लासरूम में जहां आप लिख सकते हैं क्वाइट प्लीज़, या अपना सामान यहाँ पे रखिए, अपने जूते यहाँ पे उतारिए। तो ये तमाम चीज़ें बुनियादी तौर पे उनका लिटरेसी बिहेवियर डेवलप कर रही हैं और ये तमाम मटेरियल हैं जिसे बच्चे देखते हैं, जिसे बच्चे पढ़ते हैं, जिसे समझते हैं और प्रिटेंड करते हैं कि वो इसे जानते हैं और वैसे ही अपने एक्शन को वो आपके सामने प्रेजेंट करते हैं।